है और थो अपन ग्रेमरली को आपको रुट करने के लिए इसे निव टैब में ऑपन करने में सिर्ट सब आपके पास मुंश्टी वन क्लिक रहते हैं आपने इस पे सिंपल सा वनक्लिक करना है मुंद्लिक चैसे करेंगे आपके पास क्राहिब अपन हो जएगा यहाँ पर आप की extension को भी install कर सकते हैं add to chrome करके मैं आपको शोगरा दिता हूँ add to chrome करना है आपके पास एक new page new tab open होजएगा new tab open होने के बाद आपके पास यहाँ पे grammarly extension शोचेगी add to chrome पे आपने क्लिक करने add extension पे क्लिक करने है यह automatically आपके chrome ब्राउजर में add हो जाएगी extension इस step को close कर लेना है यह आपके पास grammarly working situation में आ चुका है और जो हमारी grammarly की extension है वो भी कुछ ही देर में हमारे browser में add हो जाएगी जहाँ पर यह देखिएगा यह इंस्टाल हो रही है adding to chrome ओके हमारे पास grammarly की extension भी install हो चुकी है मैं आपको शोकरा दूँ यह देखिएगा grammarly की extension मुझे हो था इसको pin कर लेना है यह page आपने reload कर लेना है यह page आपने reload कर लेना है यह page जिस तरह से reload होगा आपके पास grammarly working situation में आ चुका है आप अब जिस तरह से भी चाहें open कर सकते हैं मैं इस page को एक बार दुबार open कर लेता हूं यहां से grammarly को मैं again open कर लेता हूं यह देखिएगा मेरा grammarly open हो चुक है यह simple सा एक तरीका रहता है इसको use करने का बस